Hello friends, BSC की special class में आप सब लोगा एक बार फिर से most welcome हैं और आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे BSC First Year Geology का Second Semester है Higher Known Code Data जिसे हम काफी सारी वीडियो अप्लोड कर चुके हैं और आज किस वीडियो में हम डिसकस करेंगे Reproductive System of Pantoceros जिसको हम Starfish के नाम से भी जानते हैं तो सबसे पह stops में करेंगे Introduction कि है किस तरह का to animals है sexuality की कासि से देखेंगे Hero2020, this is a इसके बाद हमारा टॉपिक रहेगा इसकी लाइफ साइकल की रिपर्जेंटेशन कुछ इस तरह से होगी जैसे कि आप यहां पर डायग्राम में देख रहे हैं कोई बंते हैं जिसमें उसके पारेंगे डिसकस करेंगी और फाइठी हमारा टॉपिक होगा मैट ticking सब्साजिशन के अधर आई मोट अपलोड कर चुका हूं έχ ठीक है पाइला से लेटीड सभी टॉपिक्स में अप्लोड कर चुका हम आप जाकर के चैनल के अंदर प्लैलिस चेक करेंगे हाईर नौन को डेटा आपको वहाँ पर मिल जाएगा तो चली स्टार्ट करते हैं अब हम यहाँ पर डिसकस करेंगे रिप्रोड़क्टिव सिस्टम औफ स्टार्फिश प्यारे दोस्तों हेडिंग डालेंगे रिप्रोड़क्टिव सिस्टम औफ स्टार्फिश तो हम यहाँ पर स्टार्फिश के अंदर रिप्रोड़क्टिव सिस्टम को स्टड़ी करेंगे प्यारे दोस्तों क्या होता है कि जितने भी एनिमल्स हैं जितने भी एनिमल्स हैं सभी एनिमल्स की बोड़ी में वीटल अक्टिविटीज मतलब कि जैविक क्रिया के लिए अलग-अलग तरह का सिस्टम बना हुआ है ठीक है अलग-अलग तरह की ओर्गन्स प्रेजेंट होते ह है number second, digestion है, तो digestion के लिए digestive system बना है, digestive system कैसे बना है, उसमें digestive organs होते हैं, जो की हमें digestion में help करते हैं, उसमें कई सारे enzymes होते हैं, glands होते हैं, जो की enzyme πόs हमारी body के अंदर कई तरह की vital activities है, तो इसी तरह इसे सभी animals के अंदर हैं अब आप जैसे हम यहाँ पर पढ़ रहे है reproductive system of starfish तो इसमें introduction का क्या मतलब है introduction में हम क्या क्या कौन कौन से point of view देखते हैं जैसे for example हम जिस animal के reproductive system को study कर रहे हैं वो bisexual है या unisexual है जैसे for example हम अपने ही humans beings का example लेते हैं human जो होता है वो unisexual होता है male organs अलग body में होता है female body अलग होती है तो इसी तरीके से दूसरे animals पर भी हम इस चीज को देखते हैं कि वहाँ पर क्या होता है जैसे for example हम astreas की बात करें जिसको हम pentoceros भी बोल देते हैं ठीक है starfish के नाम से भी जानते हैं most of the species of astreas are unisexual मतलब काफी सारी जो इसके अंदर species हैं इसकी जो जातिया है वो unisexual है मतलब इसमें male और female और जो body होती है वो अलग-अलग होती है जिसको हम dioces भी बोलते हैं और जैसे अब इसका मतलब क्या होता है sexes are separate except few species मतलब कुछ species को छोड़ दिया जाए जैसे for example astreas rubens ये जो species है rubens species which is a hermophrodite ये hermophrodite है मतलब कि एक ही animal की body में male और female organs पाय जाते हैं clear है तो अब दूसरा point है reproductive organs अब हम देखते हैं कि इसके अंदर reproduction के लिए reproductive organs कौन-कौन से present होते हैं so the reproductive organs of astreas are of primitive type मतलब बहुत ही primitive type का होता है ठीक है and lack copulatory organs अब जैसे कि आप mature हैं graduation कर रहे हैं तो आपको पता होगा copulatory organs क्या होता है कैसे copulation होता है अब इसके अंदर ये बताया गया है कि जो copulatory organs है वो इसमें absent होता है मतलब lack होता है उसकी कमी पाई जाती है और साथ में accessory glands मतलब की ऐसी glands जो की हमारे reproduction में help करती है ठीक है ऐसी glands जो की हमारे reproduction में जिसकों सहायक गरंथिया भी बोलते हैं accessory glands वो absent होती है साथ में receptical for storing ova मतलब की ova को store करने वाले जो recepticals होती है वो भी absent होती है तो इसमें present क्या होता है जिसकी help से reproduction करते हैं तो यहाँ पर वो point है तो अभी आप से यहाँ पर एक point मिल गया है कि starfish के अंदर सिर्फ और सिर्फ मलब की इसमें जो है copulatory organs का पूरी तरीके से अभाव होता है जिसकों बोलते है कि lag कमी पाई जाती है लेकिन इनके अंदर क्या present होता है there are only gonads gonads present होते है which act as a reproductive organs जो की reproductive organs की तरह help करते हैं या act करते हैं अब हम पढ़ते है gonads क्या होता है वही gonads में क्या होता है तो the male gonads are testis इसके अंदर जो male gonads होता है वो testis होता है अब हम जो आपके mind में भी question होगा कि हम हर्मेफोरोडाइट की study कर रहे है या unisexual तो हम आपको पहले ही बता देंगी हम यू जो है unisexual की study कर रहे है मतलब कि male body अलग होगी और female body अलग होगी so gonads के बारे में अगर आपको बता है the male gonads are testis and female gonads से होता है वो ovaries के रूप में होता है testis से क्या बनेगा spums बनता है जैसे human beings के अंदर male में testis होता है तो testis के help से spums बनता है उसी तरह females में gonads होता है जिसकी help से ovaries मतलब बनता है ovaries से over बनेगा तो इस तरीके से इन में gonads पाए जाते है इस sexually mature male और female individual contain 5 pairs of testis and ovaries मत 5 pairs पाए जाते है and one pair is lying free literally in the proximal part of each arms between the pyrolyxica and the ampulee आपनी starfish के जैसे की मैंने आप अल्रेडी discuss किया हुआ है starfish का ambulacral system या फिर water vascular system बहुत ही most important question है examination paper के point of view से जिसकी help से काफी सारी उसकी vital activities जितनी भी जैवी किरियाएं है वो सब की सब उसी की help से होती है जिसके बारे मैं already बता चुका हूँ तो वहीं से point यहां से आप जिसने वो point पढ़ा होगा तो वो इस line को भी समझ जाएगा तो वो बनलब की gonads कहां पर present होते है इस single pair gonads present होता है so the testis and ovaries are morphologically similar testis और ovaries जो होता है वो morphologically similar होता है and each gonads appear as a elongated feathery tuft or tuft of the tubules or bunk of grapes मलब अंगूर के उच्छे की तरह tuft मलब जूंड feathers like मलब बंग की तरह जूंड में इस तरीके से दिखाई देता है अब finally main point क्या आता है कि जब आप यहां पर पढ़ते है किसी में जो fertilization होता है वो external fertilization होता है किसी में fertilization internal होता है तो यहां पर इसमें देखते हैं किस तरह का होता है देखो the mature spums and ova are discharged by the male and female esterias respectively in a sea water जैसा कि आपको पता है कि जो starfish है यह समुदर में रहने वाला होता है तो यह क्या करता है अपने ova को male body male body जो होती है वो अपने spums को कहा discharge करता है water के अंदर समुदर के पानी के अंदर discharge कर देता है और वहीं पर अगर हम बात करते है female body भी जो है अपने ova को वहाँ पर discharge कर देती है तो spums और ova दोने के दोनों कहां पर discharge किये जाते है समुदर के पानी के अंदर तो इसका मतलब कौन सा fertilization होना होगा external fertilization होगा क्योंकि body के बाहर हो रहा है यह दोनों जो diagram है काफी important है यह gonads को represent करेंगी gonads कहां पर present होता है तो guys fertilization के बाद अब हम यहां पर यह diagram आपको दिखाए दे रहा है जब अगर question इस तरीके से पूछा जाए describe the life cycle of starfish, austrias या फिर pentoceros तब आपको ऐसे यहां पर represent करना होगा इस तरीके से diagram बनाना होगा इसकी complete life history या life cycle को explain करना होगा ठीके explanation आप हिंदी में करते हैं English में करते हैं doesn't matter लेकिन यहां पर क्या होगा देखो और फाइनली कौन-कौन से larval stages आती है और कैसे दुबारा से convert हो जाता है तो अभी तक हम कहाँ पर पहुचे है जैसे कि मैंने आपको बताए अभी मैंने fertilization के बारे में बताए कि fertilization जो होता है वो external होता है क्योंकि इसमें जो male body होती है ठीके यह है adult male और यह है adult female इसमें जो adult male होता है वो अपनी body से spums को discharge करता है कहाँ पर water के अंदर वही पर जो female adult होती है वो ova को discharge करती है अपनी body से वो भी कहाँ पर water के अंदर तो अब यह दोनों जो एक दूसरे के contact में आते हैं तो fertilization process में क्या होता है यह जो sperm है यह इस ova को penetrate कर जाता है और penetrate करने के बाद यह निकलेस से जाकर जोड़ी जाता है जिसे इसमें fertilization का process होता है तुरंथ fertilization के बाद यहाँ पर बनता है जाइगोट जैसे ही fertilization होगा fertilization के बाद बनेगा जाइगोट फिर उसके बाद धीरे जाइगोट में cleavage होगा cleavage से पहले इसमें marula होगा marula बनेगा अब इस marula में blastulation का process होता है जिससे blastula बनता है और यहाँ पर देख सकते हैं यह blastula in section section of blastula और फिर उसके बाद blastulation में जिसमें gastrulation की किरिया होती है यह blastopore बना हुआ है जैसे इसमें gastrulation की किरिया होगी तब यह let gastrula बनेगा अब finally यह जो gastrula है जैसे इक gastrula है यह जो है अब larval stage इसमें start हो जाएगा तो अब हम directly जो development of larva देखेंगे वो यहाँ से ले कर कि यहाँ तक के process में हम यहाँ तक cover कर चुके हैं जिसके अंदर हम यहाँ पर क्या देखते हैं देखो fertilization के बाद embryo goni stage के अंदर काफी सारे larval stages आते हैं लेकिन fertilization के बाद क्या बनता है जाइगोट जाइगोट में क्या होगा cleavage होगा holoblasti cleavage होता है और फिर उसके बाद gastrula gastrula और last में larval stages आती है जिसके बारे में हम जिसमें कई तरह के larva भी बनते हैं यह है early bipineria larva यह latter bipineria larva मतलब यह complete mature है यह देख सकते हैं rediment of starfish and finally यह young starfish में convert हो जाता है और जैसे इसमें metamorphosis होगा यह adult male यह female में convert हो जाता है तो इस तरीके से इसकी life cycle है जिसको आप explain कर सकते हैं mainly इसमें क्या है आपको यह ध्यान लगना बहुत ही simple life cycle है वही इसमें क्या है दोनों के दोनों क्या है unisexual है मतलब male और female अलग है और दोनों अपने अपने जो reproductive organs से क्या करते हैं इसमें reproductive organs already मैं बता है हो कि इसमें gonads के रूप में होता है दोनों sperm और ova को discharge करते हैं fertilization होगा और फिर वही cleavage हो करके blastulation, gastulation की क्रिया process द्वारा फिर larval stages आ जाएंगी और larva जो है finally convert होगा adult male या female में तो इस तरीके से इसकी life cycle complete होती है सबसे पहले आप इसको note करें काईज अगर आप यहां पर larval development के बारे में बात करें तो number first larva बनता है ठीक है जैसे ही process of gastulation की क्रिया हो जाती है तब यहां पर बनता है first larva जो कि होता है dipleularia larva ठीक है dipleular larva जो कि first larva होता है और यह सभी echinoderms के अंदर पाय जाता है यह point note करेंगे important है यह सभी echinoderms के अंदर पाय जाता है और यह bilaterally symmetrical होता है और mature होने के बाद यह diatums बैगा रहो ठीक है जैसे जैसे इसकी body develop होंगी अलग-अलग तरहें कि जो organs से वो develop होंगे यह diatums का सेवन करता है diatum आपने botany के अंदर पढ़ा होगा वो diatum को ऐसे food के रूप में यूज करता है फिर उसके बाद number second अब यह जो dipleular larva है यह convert हो जाता है dipenaria larva dipenaria larva diagram आप यहाँ पर देख सकते हैं यह exam paper में short question में इसके लिए note कर लें पूछा जाता है अगर यह questions life cycle नहीं आए तो यह जरूर पूछा जाता है what is hypenaria larva तो आपको यहाँ पर इसका डाइग्राम भी बनाना है और साथ में इसके explain भी करना है ठीक है यह इसका median dolce arm है यह इसका pre oral arm है इसके guts है this is anus this is a post lateral arm this is a mouth ठीक है अब उसके बाद यह जो bypinelia larva ही काफी दिनों स्वीमिंग करता है मतलब दीर दीर इसके अंदर development आती है और यह change हो जाता है branchiolaria larva मतलब कि यह अपने third larva stages में convert हो जाता है तो आपने क्या देखा कि three larva stages इसकी life cycle के अंदर आती है जिसमें जो last larva stage जोता है वह ब्रैंकियो ब्रैंकियो नोराल लोरिया लार्वा ठीक है अब इसके अंदर इस ब्रैंकियो लोरिया larva में होता है Metamorphosis जैसे इसके अंदर Metamorphosis होगा मलब इसकी कुछ organs मलब की इस लार्वा के अंदर कुछ और इस और दीरे disappear होंगे और और कुछ जो नए organs है वो धिर धिर अपिर होने स्टार्ट हो जाते हैं ठीक है आगे का इसमें organs का development होता है अलग अलगतर है कि इसकी जो body है उसकी body के अंदर पाए जाने वाले जितने भी organs है जो की digestion, respiration में इसकी vital activities में help करते हैं वो सब धिर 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 इसमें develop होगा और एक न वीडियो में बाई बाई थैंक यू सो मच